Rohit Sharma ने सरफराज खान को ऐसा क्या कहा कि सभी लोग हंसने लगे, खुद सरफराज खान हंसने लगे, Rohit Sharma हंसने लगे, ध्रुव जुरेल वहां पे जो मौजूद थे वो हंसने लगे। टीवी पर देख रहे सारे दर्शक एक तरीके से समझ नहीं पाए कि आखिरकार उन दोनों के बीच हुआ क्या। आपको बता दूं कि Rohit Sharma जब जब मैदान पर रहते हैं आपको डल मोमेंट तो बिल्कुल देखने को मिलता ही नहीं है। ठीक वैसा ही चौथे टेस्ट के तीसरे दिन देखने को मिला, जब फील्डिंग करने के दौरान Sarfaraj Khan शॉर्ट लेग पे फील्डिंग कर रहे होते हैं, बिना हेलमेट के वहां पे फील्डिंग करने पहुंच जाते हैं सरफराज खान। जब भी वहां पे कप्तान आते हैं उनको बोलते हैं हीरो बनने की ज़रूरत नहीं है, आपको हेलमेट सबसे पहले तो पहन लेना चाहिए। और जिस प्रकार से हेलमेट पहनने के बाद वो कुछ बात बताते हुए नजर आते हैं, कुछ वार्तालाप होती है उन दोनों के बीच, कप्तान और सरफराज खान के बीच, वो कह सकते हैं कि थोड़ा हास्यास्पद था, हंसने वाली बातें उन्होंने कही। और जिस तरीके से उनका लहजा जो होता है, चाहे वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में हो या मैदान पर हो, स्टंप माइक के जरिए हमें सुनाई देते रहता है। जिस तरीके से बीच-बीच में कुछ ऐसी बातें वो कर जाते हैं जो खिलाड़ियों को मनोरंजक करती है, जो टीवी पर देख रहे हैं दर्शक उनको काफ़ी एंटरटेन करते हैं। तो ये है कि जब तक Rohit Sharma मैदान पर होते हैं ऐसी ऐसी कुछ हरकतें हमें देखने को मिलते रहता है, जैसा कि सरफराज खान के साथ वो करते हुए नजर आए। काफ़ी वायरल वैसे क्लिप जा रही हैं। और डेब्यू पे, अ, फादर साहब जो थे नौशाद खान, सरफराज खान के फादर साहब, उन्होंने बोला भी था Rohit Sharma को कि मेरे बेटे का ख्याल रखिएगा। उन्होंने बिल्कुल ख्याल रखा, बिना हेलमेट के फील्डिंग करने आए थे। उनको ब-, बोला कि नहीं, हीरो बनने की जरूरत नहीं है, हेलमेट पहन के वहाँ पे, क्योंकि शॉर्ट लेग पे ऐसी पोजीशन होती है जहाँ पे आपको गेंद तेज़ी से लग सकता है, सर पे भी कहीं पे भी, तो वहाँ पे हेलमेट पहनना ज़रूरी होता है। और वहाँ पे वो सही कप्तान का नसीहत था कि वहाँ पे उस खिलाड़ी को हेलमेट पहन लेना चाहिए। आपको कैसा लगते हैं Rohit Sharma, कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। धन्यवाद।